हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ एनआईएस बोर्ड का जो है ज्योग्राफी का चैप्टर, चैप्टर नंबर फाइव। ये जो फाइव चैप्टर ज्योग्राफी के जिसमें हम आज करेंगे the work of the running water and ground water और there is a most important topic, यानी बहते जल और भूमिगत जल का जो है क्या कार्य है, इसके विषय में हम विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे। ये टॉपिक कई मायने में कई क्लास के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, चाहे वो सीबीएसई से पढ़ रहे हो, चाहे एनआईएस बोर्ड से पढ़ रहे हो, चाहे यूपी बोर्ड के बच्चे हो, चाहे बिहार बोर्ड के बच्चे हों, ये सभी बच-, क्लासों के बच्चों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा, जिनके सिलेबस में the, the work of the running water and the ground water है, तो इसका मतलब ये टॉपिक उनके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा। ये टॉपिक इसलिए और भी महत्वपूर्ण हो जाएगा क्योंकि ये हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में रहेंगे और डिस्प्ले भी हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में ही होंगे, ठीक है। लेकिन चैप्टर स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूँ, जिसको आपको सोचना भी चाहिए, विचार भी करना चाहिए और अमल भी करना चाहिए, वो ये है कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए, क्योंकि अधूरा जानकारी सदैव खतरनाक होता है। साथ में एक इंपॉर्टेंट बात ये भी रहता है, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का मनोबल बढ़ता है, सब्सक्राइब कीजिएगा तो इससे ये होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा। और देखिए शेयर का मतलब ये होता है कि आपके थ्रू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए, ये आप भी नहीं जानोगे, इसलिए जो है आप शेयर ज़रूर करो, ठीक है। व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगाओ। दोस्तों Tripan study centre जो कई मायने में बहुत से बच्चों के लिए हेल्पफुल है, चाहे वो एट्थ क्लास हो, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ हो, चाहे वो एन आई एस बोर्ड के बच्चे हों, ठीक है, चाहे बी ए एम ए के बच्चे हो, सभी क्लासों के लिए कुछ ना कुछ जो है Tripan study centre में उपलब्ध है। तो इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करके इसको चैनल को जो है सेव कर लो, नहीं तो बाद में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको ये चैनल प्राप्त ना हो, तो इसलिए सोचना नहीं, विचार नहीं करना है, सब्सक्राइब करके जो है अपने पास सेव करना है। दोस्तों ये तो बात था आपके लिए, लेकिन आप देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। Today I have a most important chapter doing here, the work of the running water and underground water. There is a most important chapter for geography. The also important here is the underground water. There is a most important topic. The seepage and the water holding capacity of the rock depend upon its space. It is a rock is a porous like is a sandstone. It will be allowed to water to easily pass through it. Such a rock are called to the permeable rock. On the other hand, if the rock are not be porous and do not allow to the water to pass through them, they are called to the impermeable is a rock. However, if there are any crack or joint in such a rock, water may be passed through them. There is a most important for underground water.
तो here is the part of the rain and snow, the melt water which is the accumulate in the rock after the sweeping and through the surface is called underground water. There is the most important underground water definition. The rock through which is the water can pass easily are called permeable rock, and the rock through which is the water cannot pass through are called impermeable rock. There is a pass easily, there is called to a permeable rock, and is a through there is a pass, is a cannot be passed through, there is a impermeable rock. And third, the amount of the underground water is a varies from the space to another. It is a role in the shapings. The source of features of the earth is a quite important. Most of it is a work is a confined to be a subsurface is area through it is a play an important role on the surface also. हम जो करने जा रहे हैं अत्यंत महत्वपूर्ण चैप्टर बहते जल और भूमिगत जल का कार्य। देखिए ये जो ज्योग्राफी का चैप्टर है अत्यंत महत्वपूर्ण है और इसके अंतर्गत जो है भूमिगत जल क्या है। देखिए भूमिगत जल होती क्या है, शैलों में जल का जो है रिसना तथा उनकी जल धारणा धारण करने की क्षमता इस बात पर निर्भर करती है कि शैल कणों के बीच खाली स्थान या है या नहीं। यानी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि शैल में जल का जो रिसना या उनकी जल धारणा को क्षम जो धारण करने की क्षमता कितनी है, इस बात पे डिपेंड करती है कि शैल कण के बीच खाली स्थान कितना है। यदि शैल जो है बलुआ पत्थर की तरह जो है सरंध्र है तो जल उनमें आसानी से प्रवेश कर जाती है। ऐसे शैलों को जो है पारगम्य शैल कहते हैं और इसके ऐसे शैलों को जो है अप्रमेय शैल कहते हैं। यानी इसके विपरीत यदि शैल जो है सरंध्र नहीं है तो जल उनमें प्रवेश नहीं करती, उनको हम ऐसे शैलों को जो है अप्रमेय शैल कहते हैं। देखिए साफ शब्दों में हो गया कि ऐसे शैलों को जो है प्रमुख शैल कहते हैं, यानी किसको, जो बालू पत्थरों की जो है तरह संद्रित रहते हैं। यानी ये जो होंगे शैले बलुआ पत्थर की तरह सरंध्र रहेंगे और जल में आसानी से प्रवेश कर जाएंगे। ऐसे शैलों को हम प्रमेय शैल कहते हैं। लेकिन इसके विपरीत जल जिनमें प्रवेश नहीं कर सकते हैं उसको हम अप्रमेय शैल कहते हैं, शैल कहते हैं। लेकिन यदि ऐसा शैलों में जोड़ या दरारें होती है तो जल उनमें प्रवेश कर जाती है, जो कि बहुत साधारण बात है। कहते हैं अगर देखा जाए तो वर्षा का जल या हिम के पिघलने से बना जल जब भूमि के अंदर रिस कर शैलों में एकत्र हो जाते हैं तब वह भूमिगत जल कहलाते हैं। तो ये कितनी इंपॉर्टेंट बात है कि वर्षा का जल या हिम के पिघलने से बना जल जब भूमि के अंदर रिस कर शैलों में एकत्र हो जाते हैं तो उसको हम भूमिगत जल कहलाता है। वह शैल जिनमें जल आसानी से प्रवेश कर जाते हैं प्रगम्य शैल कहलाती है। तथा वो शैल जिनमें प्रवेश नहीं कर पाते हैं उसे हम प्रगम्य शैल कहते हैं। यद्यपि भूमिगत जल की मात्रा विभिन्न विभिन्न स्थानों पर अलग अलग होती है। तो ये तो जनरली बात है कि भूमिगत जल जो है अलग अलग स्थानों पर अलग अलग होती है, लेकिन जो है धरातल की स्थलाकृतियों की निर्माण के रूप में जो है परिवर्तन इसकी मुख्य भूमिका रहती है।
और इसका मुख्य कार्य जो है धरातल के नीचे होती है, लेकिन धरातल के ऊपर भी इसका कार्य काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। तो our next topic is the most important here, water table. What is the water table here? The water table is a mark the upper surface of saturated zone of the groundwater where the pores are completely full of water. The zone are horizon and permeable to the pores rock which are uh, fully filled with the water are called zone of saturation. The upper level of this zone is below which the rock are completely saturated with the water is called to the underground water, the level or the water table. That is the most important here, the water table. The rock of continually underground water is called the aquifer. The rock is a contain, containing as, as here or underground water is called the aquifer. The underground the horizon of porous is a permeable rock which are filled with the water is called zone of saturations. The level of underground water is below which is the rock is fully filled with the water is called the water table. That is the most important here. And the next here types of water table. There is the most important here. The level of the groundwater table away to the fracture and it is never to the same is any area. The level of the water table is controlled by the nature of land sur- surface and the variation in the amount of the rainfall and the character of the underlying rock. The water table is generally higher in the area of high precipitation and the also is the area is bordering a river and the lakes. The water table is changes according to the seasons. It is a higher in the raining season and the lower during to the summer. On the basis of the variability of the water table is of the two types. The first there is the permanent water table and second here a temporary water table. That is the most important. But the first here permanent water table. The when the water table is stable, is static and the never fall below to the particular level, it is called to the permanent water table. It is not affected by the seasonal change. Well ducts adapt to the depth provided to the water in all seasons. There is a permeable well. There show the diagram of permanental water table. There is the most important here. There's no wells and deep well. The wet season water table and dry season water table. Permanent zone of saturation, impermeable rock. There is the most important diagram shown there. The second here is a temporary water table. There is the most important here, a temporary water table. This is also known as a seasonal water table. The level at which the water table is there not be stable.
And the keep changing with the season is called temporary water table. It's mean to that during to the wet season the water table will be higher than it is during the dry season. It is a water table of the wet season that is a temporarily. The well dug up to this level are not a perennial. There is a dry up to during to the summer season. You might has been to well dry up there during to the summer season and the become is a filled with the water during to the rain season. It is a because such as the well are dug up to the temporary water table. Here the most important point, the nature of land surface, a variation in amount of rainfall and the nature of the rock affect the underground water table of any area. And the second here, the level below to which the water table never fall is called to the permanent water table. And the next here, the water table which is the change with the season is called to the temporarily se-, seasonal water table. यहाँ पर जो अत्यंत महत्वपूर्ण हमारा टॉपिक आया है जल स्तर। देखिए जल स्तर क्या होती है, ये वर्ड जो है काफ़ी आसान लग रहा हो, लेकिन जल स्तर के बारे में आप जानिएगा तो बहुत कुछ आपको समझ आएगा। शैलों से होकर रिसने वाले जल बहुत अधिक गहराई तक नहीं जा पाते हैं, यानी शैलों यानी जो है चट्टानों से रिसने वाले जल जो है अधिक गहराई तक नहीं जा पाते हैं। जल के रिसने की एक सीमा होती है। अधिकतर दशाओं में जो है परागण शैलों के नीचे जो है अपरागायित शैलें बिछी हुई होती है। वर्षा का जल जो है रिस कर अपरागायित शैल तक ही जो है जा पाती है, क्योंकि जल इन शैलों के नीचे नहीं प्रवेश कर सकता है। अंततः यह परागीय शैलों के रंध्रों और छिद्रों में एकत्र हो जाता है। जल से भरी शैल जो है इन शैलों को जो जलभात या शैल कहते हैं। ऐसी शैल जल के जो भंडारण करने वाली होती है। परागमय और सरंध्र शैलों का वह स्तर जो पूरी तरह से भूमिगत जल से भरा हुआ रहता है, हम उसको स्वतंत्र स्तर स्वतंत्र कहलाता है, यानी समाप्त स्वतंत्र कहते हैं। इस स्तर का जो है ऊपरी तल जिसके नीचे की शैलें पूरी तरह से जल से भरी हुई होती है, भूमिगत जल का जो है तल या जल स्तर कहलाता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जल स्तर, जो कि काफ़ी ज़रूरी बात भी रखता है। ठीक है, इन बातों से साफ ये बात हो गया है कि भूमिगत जल के जो है धारण करने वाली शैलों को जलभ तल शैल कहते हैं, यानी जलभ जलभत शैल शैल कहते हैं। और धरातल के नीचे प्रमगमय और जो है सरंध्र शैलों को जो स-, जो स्वतंत्र भूमिगत जल से भरा रहता है, हम समाप्त स्वतंत्र कहलाता है। भूमिगत जल का वह तल जिसके नीचे शैल जल से पूरी तरह से भरी हुई होती है, भूमिगत जल स्तर कहलाता है। तो ये कई मायने में इंपॉर्टेंट होता है। आगे हम देखते हैं कि हमारा क्या है।
यहाँ पर जो हमारे समक्ष है भूमिगत जल स्तर, देखिए किसी भी क्षेत्र में भूमिगत जल स्तर का जो है तल स्थिर नहीं होता है और ये भूमि के जो है स्वरूप, वर्षा की मात्रा में परिवर्तन तथा नीचे जो है बिछे शैलों की विशेषताओं के द्वारा नियंत्रण होती है। अधिक जो है वर्षण वाले प्रदेश या नदियों को झीलों के जो है निकटवर्ती क्षेत्रों में भूमिगत जल स्तर काफ़ी ऊंचा रहता है और भूमिगत जल स्तर जो है धरातल के उच्चवाद से भी काफ़ी प्रभावित होता है। वह तीव्र ढालों पर और जो है पर्वतीय प्रदेशों में अब जो है अपेक्षित नीचा रहता है, क्योंकि यह ढाल का अनुसरण भी करता है और ऊंचे तल से नीचे तल की ओर खिसकता ही रहता है। भूमि का जल स्तर जो है ऋतुओं के अनुसार भी बदलती रहती है और वर्षा ऋतु में यह ऊंचा और ग्रीष्म ऋतु में नीचा रहता है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट बात रह जाता है। परिवर्तनशीलों के आधार पर भूमिगत जल स्तर के दो प्रकार के होते हैं, एक अस्थायी भूमिगत जल स्तर होता है और एक अस्थायी जल स्तर होता है। चलिए देखते हैं अस्थायी भूमिगत जल स्तर क्या है और अस्थायी भूमिगत जल स्तर क्या है। यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है स्थायी भूमिगत जल स्तर। देखिए जब भूमिगत जल स्तर जो है सदैव स्थिर रहता है और एक निश्चित जल से नीचे नहीं जाता है, इसे स्थायी भूमिगत जल स्तर कहते हैं। ऋतुओं के परिवर्तनों का इस कोई प्रभाव नहीं पड़ता है और इस गहराई तक खोदे गए कुएं में जल सदैव भरा ही रहता है। ऐसे कुएं को हम सदा नीर कहते होते हैं, यानी ये क्या कहलाते हैं, सदा नीर होते हैं, जैसा कि यहाँ पर जो है डायग्राम में भी दिखा गया है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ छिछला कुआं खोदा गया है और यहाँ पर स्थायी भूमिगत जल स्तर जो है दिखाया गया है। गहरा कुआं खोया खोदा गया है, लेकिन स्थायी सिर्फ जो है सशक्त और अपने चट्टाने के रूप में यहाँ प्रेजेंट है। तो ये भूमिगत जल स्तर के जो है रूप में दिखाया गया है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके पश्चात हमारे समक्ष स्थायी भूमिगत जल स्तर, देखिए इसे मौसमी भूमिगत जल स्तर भी कहते हैं। यह जो है भूमि जल स्तर तर स्तर तो स्थिर नहीं रहता है और ऋतुओं के अनुसार बदलता ही रहता है, तो इसे हम अस्थायी भूमिगत जल स्तर कहते हैं। इसका अर्थ यह हुआ कि अस्थायी भूमिगत जल स्तर वर्षा ऋतु में ऊंचा होगा और जो है ये शुष्क ऋतु में यह नीचा होगा। इस प्रकार वर्षा ऋतु का जो है भूमि के जल भूमिगत जल स्तर अस्थायी रहता है और इस तल का जो है खो खोदे गए कुएं जो है सदा नीर नहीं होते हैं। यह ग्रीष्म ऋतु में सूख जाते हैं और अपने जो है ग्रीष्म ऋतु में कुएं को सूखते हुए तथा वर्षा ऋतु में जल से भरा हुआ देखा ही होगा। ऐसा इसलिए होता है कि ये कुएं अस्थायी भूमिगत जल स्तर तक ही खोदे गए होते हैं, जो कि कई मायने में इम्पोर्टेंट भी होता है। यहाँ पर इसी बात को दर्शाने के लिए कुछ पॉइंट आए हैं। देखिए भूमि का जो है स्वरूप वर्षा की मात्रा पर परिवर्तन तथा शैलों की विशेषताओं किसी क्षेत्र के भूमि का जल स्तर को प्रभावित करती है। जल तल के भूमिगत जल स्तर का जो है कभी नीचे नहीं जाता है और उसे अस्थायी भूमिगत जल स्तर कहते हैं। जो भूमिगत जल स्तर जो है ऋतुओं के अनुसार बदलता रहता है उसे हम अस्थायी या मौसमी भूमिगत जल स्तर कहते हैं। तो ये कई मायने में इम्पोर्टेंट भी है।
The next topic is here the bell, tube wells and the artesian well. That is the most important here. You must have seen, uh, seen the well and the tube wells. There are many made of the hole ducts and into the earth as a surface through which is the underground water is driven to the drinking purpose and the irrigations. There are added to the body to the mechanically as it is the case of the tube wells or the ducts by the man as it is the case of the well to reach the permanent water table. A special types of well in which the water arises to automatically under its open pressure to surface, either through their natural or man-made hole is called as a artesian well. The name of artesian wells being derived from to the provinces of Australia in the is the Francis where the first well of this type was dug. And the containing condition are prerequisite of artesian well. The first point here is arrangement of the rock. For our artesian well, there should be a layer of the permeable rock lining between the two impermeable rock layer. In such a case, water present in the permeable rock does not escape. Here show the most important diagram, artesian well. That is the most important. Here the impermeable rock, permeable rock and artesian well. And the cloud rain. That is the most important diagram. The next here is the structure of rock state. There is the most important here. Second condition for the occurrence of artesian well is that rock must have a sinusoidal or dilated structure. And the next here, intake of area of the rock. It is a necessity that is a permeable rock should be, uh, exposed at the ground surface so that rock can be shocked is a rainwater, and this is the intake area should be sufficiently high so that is enough hydraulic pressure will be developed to force the water upward into the well. There is the most important and the also important here ability of the water. There should be a sufficient amount of precipitations of infiltration of water in the area where the permeable rock is exposed at the surface. Here the important fact, the man-made for hole on the earth as a surface through which the groundwater is obtained is called well. That is the most important, a man-made hole on the earth's surface through which the underground water is obtained is called a well. A well is a which water flow out automatically under its open pressure is called artesian well. The next year, the necessary of conditions are required for the occurrence of artesian wells, arrangement of the rock, structure of the rock stair, high intake area of the permeable rock and ability of water.
यहाँ पर जो हमारा आया है टॉपिक अत्यंत महत्वपूर्ण, कुएँ, नलकूप और उत्सुक कूप। देखिए क्या है, आपने कुआँ नलकूप अवश्य देखे होंगे। ये धरातल में मनुष्य द्वारा खोदे गए छिद्र है जिसमें जो है पीने के सिंचाई के लिए जल का जो है निकाला जाता है, यानी सिंचाई के काम भी आता है और पीने के के रूप में भी काम आता है। नलकूपों के लिए जो है धरातल में छिद्र यंत्रों द्वारा बनाए जाते हैं, लेकिन कुएँ मनुष्य द्वारा खोदे जाते हैं। दोनों ही उदाहरणों में स्थायी भूमि के जल स्तर पर जो है छिद्र बनाए जाते हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अतिरिक्त एक विशेष प्रकार का कुआँ होता है जिसमें भूमिगत जल अपने दबाव के कारण स्वयं ही मानव निर्मित या जो है प्रतीक छिद्र से धरातल के ऊपर निकलने लगता है। ऐसे कुओं को जो है उत्कृष्ट कूप कहते हैं। अंग्रेजी में इसको जो है आर्टेसियन वेल कहते हैं। यह जो है नाम फ्रांस के आर्टाइल्स प्रदेश के नाम पर आधारित है, जहां इस प्रकार का जो सबसे पहला कुआँ खोदा गया था। प्रथम कुएं के निर्माण के लिए कुछ निश्चित परिस्थिति का होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो इसमें परिस्थिति क्या है देखते हैं। पहला जो परिस्थिति है वो यही है कि शैलों का विन्यास। देखिए उस कुएं के लिए दो अपरागम्य शैलों के बीच एक प्रमागत शैल होना चाहिए और इस प्रकार प्रमागत शैलों में भरा जल इधर उधर नहीं जा सकता है, जैसा कि यहाँ डायग्राम में भी दिखाया गया है। देखिए इस डायग्राम में जो है शिव कूप दिखाया गया है, जिसमें आप परागमय चट्टान आपको दिख रहा होगा और उसके ऊपर जो है परागमय चट्टान दिखेगा, उत्कृष्ट कूप दिखेंगे। और ये मेघ वर्षा द्वारा जो है पानी इकट्ठा करने का सबसे आसान और सबसे बेहतर तरीका माना गया है और इससे जो है ग्राउंड वाटर रिचार्ज होता ही रहता है। दूसरा जो तरीका है शैलों की संरचना। देखिए उत्कृष्ट कूपों के बनाने के लिए दूसरी शर्त है कि शैलों की संरचना जो है अभिनियमित या झुकी हुई होनी चाहिए, अर्थात शैलों की परतें धनुष की आकृति के समान बिछी होनी चाहिए, जो कि बहुत जरूरी है। तीसरी बात यही आती है कि शैलों का जो है अंतर्गहित क्षेत्र होते हैं। यह आवश्यक है कि प्राकृतिक शैल धरातल पर जो है अनावरत उछली हुई हो और इस स्थिति को में जो है जल रिस कर शैलों में जा सकेगा। यह अत्यंत क्षेत्र जो है अथवा जहां जल प्रबंध शैलों में प्रवेश करता है काफ़ी ऊंचाई पर होना चाहिए, ताकि जल के जो है बाहर निकलने के लिए आवश्यक द्रव्य चालित दबाव उत्पन्न हो सके। तो ये कई मायने में इंपॉर्टेंट भी रहता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है जल की सुलभता। देखिए जिन स्थानों पर प्रमुख शैल जो है तनाव तनाव तो हो वहाँ काफ़ी वर्षा होनी चाहिए, या जो है सदा नीर नदी अथवा हिम नदियों का जो है पिघला जल पर्याप्त मात्रा में जो सुलभ होना चाहिए, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ आता है। यहाँ पर अगर बात हम करें इंपॉर्टेंट बातों का तो कहते हैं धरातल में मानव निर्मित छिद्र जिसे भूमिगत जल निकास कहा जाता है, कुआं कहलाता है। यह कुआं जैसे भूमिगत जल अपने दबाव के कारण स्वयं ही धरातल पर निकल निकलने लगते हैं, उसुब कुआं कहलाता है। उसुब कुआं बनाने के लिए आवश्यक परिस्थितियां हैं शैलों का विन्यास और शैलों की संरचना, शैलों का अंतर्हित क्षेत्र और जल की सुलभता। तो ये काफ़ी मायने में इंपॉर्टेंट बात आती है।
इसी के साथ जो है दोस्तों हमारा टॉपिक आज खत्म हो रहा है, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर पहली बार अगर आप वीडियो देख रहे हो, पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, तो सब्सक्राइब करना आपका फ़र्ज़ बन जाता है। सब्सक्राइब करने से ये होगा कि जो भी मैं आप क्लास के रिगार्डिंग कोई भी वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन जो है समय समय पर आपको प्राप्त होता रहेगा। अगर सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा, अगर आप दोबारा से Tripan study centre पर आने की कोशिश कीजिएगा तो वहाँ पर आप त्रिपान लिखिएगा तो जो है वो त्रिपस कर देगा, ठीक है। जो आप गूगल पर सर्च करेंगे वो त्रिपस कर देगा, जिसकी वजह से आप जो है मेरे वीडियो का जो है फ़ायदा नहीं उठा पाओगे। तो सोचिए मत, विचार मत कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आप सोचते होइएगा कि मेरे जो एग्जाम खत्म हो जाने के मेरा क्या ज़रूरत है Tripan study centre से, ठीक है, तो इसलिए सब्सक्राइब नहीं करने का सोचिएगा। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, Tripan study centre जो है बहुत हेल्पफुल है। क्यों? क्योंकि ये जो है आपके eighth class, nine, tenth, eleven, twelfth जो आर्ट्स के सब्जेक्ट को कवर करता ही है, प्लस जो है ये एन आई सी बोर्ड के जो है टेंथ प्लस टू को भी कवर करता है। साथ में बी ए जो है फर्स्ट ईयर से लेकर सिक्स सेमेस्टर तक बच्चों के लिए ये अग्रसर रहेगा आर्ट्स सब्जेक्ट में। तो सोचिए नहीं, विचार नहीं कीजिए, काफ़ी जो है Tripan study centre का फ़ायदा ही फ़ायदा है, ठीक है। अगर आप मुझे प्रोत्साहित करोगे तो आपके लिए मैं तरह तरह के वीडियो बनाऊंगा जो आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। एग्जाम के तौर पे मैं आपको जो है पेपर भी आपको सोल्यूशन करके दिखाऊंगा जो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। अगर नहीं सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरा मनोबल घटेगा, तो हो सकता है कि आपको फिर दोबारा मैं ना वीडियो बनाऊं और आपको फ़ायदा ना पहुंचाऊं। तो अभी भी नहीं सोचिए, मेरा जितना आप फैलाइएगा, जितने दूसरे बच्चों के साथ शेयर कीजिएगा, उतना जो है मैं आपके लिए कार्य करने में अग्रसर रहूँगा, ठीक है दोस्तों। इसलिए सोचिए मत, विचार मत कीजिए, अभी सब्सक्राइब कीजिए और अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाइए और दूसरे बच्चों के साथ भी शेयर कीजिए, ठीक है दोस्तों। अपना ध्यान रखना, बाय।